चलिए, काफ़ी व्यूअर्स ना ये कहते हैं कि सर हम तो मैक्सिमम लोग मोबाइल से ट्रेड करते हैं, तो हमें अगर कोई चीज़ देखना हो समझना हो तो हम कैसे समझ सकते हैं, कैसे देख सकते हैं। तो चलिए आज मैं मोबाइल यूज़र्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बार मोबाइल ऐप पे ही एक बार कुछ करने की ट्राई करके देखता हूँ एंड मैं कोशिश करूँगा Inverted Strangle Strategy आपको ढंग से समझाने की कि Inverted Strangle Strategy का टेक्निकली बेनिफिट क्या है एंड क्यों उसको मैं पर्सनली प्रीफर करता हूँ यूज़ करना रेदर देन नॉर्मल स्ट्रैंगल, क्योंकि देखिए at the end theta value हमको सेम ही मिलना है दोनों में, बट फिर भी मैं Inverted Strangle क्यों प्रीफर करता हूँ ओवर नॉर्मल स्ट्रैंगल, वो मैं इस वीडियो में समझाने की कोशिश करूँगा आपको। तो चलिए डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए अभी देखिए साइड में आपको दिख रहा होगा स्क्रीन, ठीक है। तो मान लीजिए मैं अभी मंडे का दिन है और मैं अभी पोजीशन अभी मेरे को ओपन करना है, तो मेरे को समझना है कि कैसे रहेगा। तो जैसे फ्राइडे में क्लोजिंग हुई तो फ्राइडे में निफ्टी जाके क्लोज हुआ है आपका रफली seventeen thousand four hundred sixty something पे, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ दिख रहा है Nifty 50, Nifty bank, Nifty IT, Nifty 500, Nifty metals. अब ये आपको इतना हाई हाई इसलिए दिख रहा है because अभी मॉक ट्रेडिंग चल रही है, सैटरडे का दिन है तो एक्सचेंज में मॉक, मॉक ट्रेडिंग चल रही है, इसलिए ये जो ऐसी 400 पॉइंट अप 300 पॉइंट अप दिख रहा है। एक्चुअल में ये नहीं है पिक्चर, बट हम इसको यूज़ कैसे करेंगे। देखिए पहला चीज़ ये, जब भी हम कोई स्ट्रैटेजी डिप्लॉय करने वाले हैं हमको पहले मार्केट का मूड एंड सेंटिमेंट देखना पड़ेगा, ठीक है। मान लीजिए मार्केट उस दिन जो क्लोज हुआ है सेवनटीन फोर सिक्सटी के आसपास, फोर सिक्सटी के आसपास ही मार्केट ओपन हो रहा है। निफ्टी बैंक हमें क्यों देखना है, क्योंकि निफ्टी बैंक का टेक्निकली 25% वेटेज है एंड उसके कारण क्या है, फाइनेंशियल कंपनीज में इंपैक्ट होती है, तो ऑलमोस्ट 37-38% वेटेज निफ्टी में उनका है। निफ्टी IT again 15-16% almost weightage रखता है। निफ्टी 500 ब्रॉडर मार्केट हो गया एंड निफ्टी मेटल्स क्योंकि वो अभी न्यूज़ में चल रहा है। तो ये सारे को अगर हम देखेंगे, मान लो आप ब्रॉडर मार्केट डाउन चल रहा है और निफ्टी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग चल रहा है, निफ्टी बैंक वीक चल रहा है, निफ्टी स्ट्रॉन्ग चल रहा है, तो लॉन्ग साइड में कन्विक्शन आएगा क्या? नहीं आएगा, राइट। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमको देखना पड़ता है, उसको देख के हम उस हिसाब से अपना जजमेंट लेते हैं। हाउएवर जो हम Inverted Strangle डिप्लॉय करते हैं तो Inverted Strangle का बेनिफिट क्या होता है वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। क्यों? क्योंकि Inverted Strangle से हमको नेट नेट जो प्रीमियम इंटेक होता है वो बढ़ जाता है, प्लस वन बैलेंसेस अदर वाला कहानी वहाँ चलता है। तो मैं अभी आपको ना चल, लेके चलता हूँ कि मैं समझाना क्या चाह रहा हूँ। तो मान लो मैंने एक आपका बास्केट क्रिएट किया Inverted Strangle का, मैं इसके अंदर गया, अब मेरे को आइटम्स ऐड करने हैं। मार्केट कहाँ क्लोज हुआ था? सेवनटीन फोर सिक्सटी के आसपास, सेवनटीन फोर सिक्सटी के आसपास क्लोज हुआ। अब आप नोटिस करोगे तो ऑन ए गिवन डे, एक दिन में निफ्टी मोस्टली आपका से फॉर एग्जांपल ज़्यादा से ज़्यादा मूव करता है तो एक डेढ़ परसेंट, यूजुअली एक डेढ़ परसेंट का ही मूवमेंट होता है, मतलब 180 से 200 पॉइंट इसी रेंज में मूवमेंट करता है, इससे ज़्यादा ये मूवमेंट नहीं करता है एक दिन में। तो कोई अगर इंट्राडे प्लेयर है तो उस हिसाब से वो अपना Inverted Strangle बना सकता है कि 200 पॉइंट ऊपर या 150 पॉइंट ऊपर का Inverted Strangle बना दिए एंड चुपचाप देखेंगे, धीरे धीरे थीटा खाते रहेंगे एंड कोई डायरेक्शनल ट्रेड मिला तो एक डायरेक्शन का एग्जिट कर लेंगे, दूसरे डायरेक्शन का ओपन छोड़ देंगे, उस हिसाब से कर सकते हैं। तो मान लो अभी हम सत्रह चार सौ साठ का मार्केट मान लेते हैं, तो मेरे को Inverted Strangle बनाना पड़ेगा। नॉर्मल स्ट्रैंगल अगर मैं बनाता हूँ और मेरे को डेढ़ सौ पॉइंट नीचे का बनाना है तो मैं सत्रह तीन सौ का कॉल बेचता एंड सत्रह छः सौ का छः सौ का पुट बेचता, सॉरी सत्रह तीन सौ का पुट बेचता, सत्रह छः सौ का कॉल बेचता। Inverted Strangle में जस्ट इसका उल्टा अपने कर देते हैं। अपने क्या करेंगे, सत्रह छः सौ का पुट ऑप्शन सेल कर देंगे, ठीक है, नॉर्मल मार्केट ऑर्डर पे सेल कर देंगे सत्रह छः सौ का पुट ऑप्शन, ठीक है, ये हो गया। और उसके बाद हम क्या ऐड करेंगे इसमें, सत्रह तीन सौ का कॉल ऑप्शन। अच्छा, ये दोनों बाई हुआ है, हमको इनको सेल करना है, ठीक है, सेल करना है रेदर, ठीक है, तो हमें इसको सेल करना है, तो बाई सेल एक स्विच में मॉडिफाई हो जा रहा है ऊपर टच करने से ही। तो अब हमने इसको सेल करना है, तो अब आप नोटिस करके देखो सत्रह चार सौ साठ मार्केट क्लोज हुआ है, टू ट्वेंटी फोर चल रहा है, सत्रह तीन सौ का प्रीमियम, राइट, यानी कि इसमें अभी कितने पॉइंट थीटा है, रफली सिक्सटी पॉइंट थीटा यहाँ पे है। और ऊपर में जो सत्रह छः सौ का पुट है उसमें कितना थीटा है, उसमें इसका एक्चुअल टाइम होना चाहिए एक सौ चालीस रुपये, इसमें थीटा है आपका रफली थर्टी रुपीज़, तो नेट नेट हमको नाइन्टी रुपीज़ थीटा मिल रहा है यहाँ पे। थीटा मतलब टाइम वैल्यू ऑफ मनी ये मिल रहा है। अब मान लो आपने इसको एग्जीक्यूट किया, एग्जीक्यूट जैसे ही आपने किया तो पहले 90 पॉइंट थीटा आपके पास आ गया। अब मान लो मार्केट ऊपर जाना चालू करता है, मान लो 50 पॉइंट ऊपर निफ्टी चला गया, सत्रह चार सौ साठ से ऊपर चला गया 50 पॉइंट। ये जो सत्रह तीन सौ कॉल ऑप्शन है ये क्या पूरा 50 पॉइंट बढ़ेगा? नहीं, पूरा 50 पॉइंट नहीं बढ़ेगा। ये टू ट्वेंटी फोर चल रहा है तो ये बढ़ के आपका हो सकता है टू फिफ्टी फाइव चला जाए, टू सिक्सटी तक चला जाए। बट सत्रह छः सौ का जो पुट ऑप्शन है, चूंकि ये भी कम होगा और ये ज़्यादा कम होगा, इसमें थीटा का वैल्यू कम है, इसमें एक्चुअल जो वैल्यू है वो इंट्रिंसिक वैल्यू ही है, तो इंट्रिंसिक वैल्यू ज़्यादा है इसमें, तो 50 में से 40 पॉइंट यहाँ पे भी कम हो जाएंगे, तो ये क्या 120 तक आ जाएगा। तो नेट नेट मार्केट अगर 50 पॉइंट ऊपर भी चला गया तो आपको कोई लॉस नहीं हो रहा है। सेम चीज़ नीचे की तरफ भी चला जाए तो लॉस नहीं हो रहा है, ठीक है। प्लस आप डर भी नहीं रहे हो क्योंकि एक ट्रेड दूसरे ट्रेड से एडजस्ट हो रहा है। जब हम नॉर्मल स्ट्रैंगल बनाते हैं तो उसमें क्या होता है, मान लो कि सत्रह छः सौ का हमने कॉल ऑप्शन बेच दिया एंड सत्रह तीन सौ का पुट ऑप्शन हमने बेच दिया, तो चूंकि उसमें इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं होती, सिर्फ टाइम वैल्यू होती है, तो वो क्या करता है, तो वो क्या करता है बेसिकली, वो क्या करता है कि टाइम वैल्यू टाइम वैल्यू के हिसाब से डीके होगी, मतलब टाइम जितना बचेगा उसी हिसाब से डीके होगा। तो 50 पॉइंट अगर निफ्टी ऊपर बढ़ा तो हो सकता है आपने जो कॉल ऑप्शन शॉर्ट किया दस रुपये का वो तेरह रुपये हो गया, बट जो पुट ऑप्शन आपने दस का शॉर्ट किया था वो नौ रुपये ही हुआ, तो आप नेट नेट लॉस में दिखने लगते हो, तो आपको डर लगता है, तो आप जल्दी एग्जिट करते हो। उसकी जगह पे Inverted Strangle Strategy में क्या होगा कि आप सेफ रहोगे, प्लस पचास साठ पॉइंट सौ पॉइंट का फ्लक्चुएशन में आप डरोगे नहीं। और मार्केट तो आजकल सिंगल डायरेक्शन करते नहीं है, up down up down bounce करते रहते हैं, तो ये जो अप डाउन अप डाउन हो रहा है इसमें चुपचाप आपका थीटा डीके होते रहेगा, अनलेस कोई वाइल्ड मूवमेंट आ जाए सौ दो सौ पॉइंट की अचानक से एक डायरेक्शन में कैंडल बन जाए, आप अपने आप को सेफ फील कर पाओगे। ये हो गया इंट्राडे लेवल पे। वीडियो में आगे बढ़ने के पहले लेकिन जिनका ये प्लेटफॉर्म है उनके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बता दूं, because क्या होता है कि मान लीजिए हम कोई भी प्लेटफॉर्म दिखा रहे हैं बट उसके बारे में नहीं जानेंगे तो वहाँ हम अपने पैसे रखें या नहीं रखें ये हम सब सोचने लगते हैं, राइट। तो चलिए पहले जो प्लेटफॉर्म है उसके बारे में बता दूं। तो ये देखिए, ये शून्य है ऐप जो हम जो दिखा रहे थे, ये बाई finvasia है एंड इनका लॉजिक क्या है कि ये कोई कमीशन और brokerage पे बिलीव नहीं करते हैं, तो ये आपको brokerage फ्री मॉडल पे देते हैं और जीरो brokerage लेते हैं। ये आपके कोई भी ट्रेड हो, इंट्राडे ट्रेड हो, डिलीवरी ट्रेड हो, N S C, B S C, N C D X, M C X, कहीं भी आप करो वो जीरो फीस लेते हैं। अकाउंट ओपनिंग फीस वो लेते नहीं है, कॉल ऑन ट्रेड कोई चार्जेस लेते नहीं है और क्लियरिंग फीस बोल के अलग से भी कोई हिडन चार्जेस नहीं लेते हैं, क्योंकि मैक्सिमम ब्रोकर्स क्या बोलेंगे जीरो चार्जेस है और क्लियरिंग चार्जेस के नाम पे ले लेंगे, राइट। अब मैं इनका brokerage कैलकुलेटर के हिसाब से भी आपको कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ, तो आपको समझ में आएगा कि मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ। मान लीजिए आप इक्विटी ट्रेडर हैं, ठीक है, आपने लिया चार सौ तीस रुपये में टाटा मोटर्स और सेल कर दिया आपने चार सौ इकतीस रुपये में, और आपका लगा चार्जेस मान, और मान लीजिए क्वांटिटी आपने सौ करी। अब इसको आप कैलकुलेट करके देखो तो इनके बाई और सेल में कोई चार्जेस चूंकि नहीं है, तो सीधा आपका बाकी जो अमाउंट है वो सीधा प्रॉफिट में आपका आता है। एंड खाली जो गवर्नमेंट चार्जेस है, S T T, transaction charge, G S T, SEBI और कॉस्ट टू ट्रेड जो यहाँ पे दिख रहा है, तो यहाँ पे हमने क्या अर्न किया, चार सौ तीस में खरीदा, चार सौ इकतीस में बेचा, सौ क्वान्टिटी थी मतलब सौ रुपया, राइट। और चार्जेस कितना लग रहा है, फोर्टीन रुपीज़ लग रहा है, तो मतलब बाकी हमारा एटी सिक्स रुपीज़ प्रॉफिट आ गया। वेर एज यही सेम चीज़ आप कहीं और करोगे तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं भी तो brokerage चार्जेस ही दस बारह रुपये और चले जाएंगे, और अगर पर ट्रेड brokerage वाला होगा तो आपके चालीस रुपये चले जाएंगे, प्लस चालीस रुपये तो जाते ही हैं, उसके संग जीएसटी भी जाता है, तो जीएसटी अठारह परसेंट वहाँ जाता है, तो आपका नेट नेट पैसा कुछ बचता नहीं है वहाँ पे। वहाँ पे जैसे यहाँ चौदह रुपये सिर्फ डिडक्ट हुआ है, वहाँ सिर्फ चौदह रुपये से हो सकता है सिर्फ प्रॉफिट हो। तो ये एक कैलकुलेशन बैठता है। तो ये एक चीज़ ध्यान रखिए कि इनके यहाँ brokerage कुछ लगता नहीं है।
जब भी इस तरह के हम कुछ भी कहते हैं ना तो लोगों को आता है कि क्या बात कर रहे हो सर, तब तो ये पक्का फ्रॉड होगा। तो देखिए ऐसा नहीं है, क्योंकि ये बहुत पुरानी कंपनी है। अगर इनके बारे में बताऊं तो ये 2009 से ही इन्होंने अपना इस मार्केट में अपना जर्नी स्टार्ट किया। 2010 में ये इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र बने, उसके बाद इन्होंने एक्सचेंजेस की मेंबरशिप 2015 से लेनी चालू करी और आज ये सारे एक्सचेंज के मेंबर्स हैं। तो और चार्ट्स वगैरह तो जैसे मैंने वीडियो में आपको दिखाया ही, और अभी हम आगे डिस्कस भी करेंगे कि ट्रेडिंग व्यू वगैरह चार्ट है, आप वहाँ से कर सकते हो ट्रेडिंग एंड सब चीज़ें हैं। प्लस ये अ, मतलब एपीआई सपोर्ट भी करते हैं, तो कोई लोग अगर अपना थर्ड पार्टी से ऑर्डर्स फ्लो करवाते हैं जो या एल्गोज वगैरह चलाते हैं, उनके लिए भी ये है। क्यों? क्योंकि ये एपीआई भी आपको प्रोवाइड करते हैं, तो वहाँ से आप कर सकते हो। क्लाइंट सपोर्ट वगैरह इसका अच्छा है। एंड अगर आप इनके उसमें जाओगे अबाउट अस में, तो आपको पता चलेगा कि इनके बारे में क्या क्या डिटेल है एंड पूरी जर्नी अपना दिखा के रखें। जैसे मैंने बताया ना 2009 में, फिर 10 में, फिर उसके बाद धीरे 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 ये लोग अपना वो करने लगे, अपना अपना मेंबरशिप इन्होंने लिया, पहले बीएसई का लिया, उसके बाद धीरे धीरे बाकी एक्सचेंजेस का लिया, और उसके बाद तो अवार्ड्स वगैरह अभी मिल ही रहे हैं एंड कमिंग सून अभी चल रहा है। और ये सारे एक्सचेंजेस के मेंबर हैं, N S C, B S C, M C X, C D S L, M F और एन सी डी एक्स, सब जगह इनका रजिस्ट्रेशन है, तो आप देख सकते हैं। प्लस इनका म्यूचुअल फंड प्लेटफॉर्म भी है, आप म्यूचुअल फंड वगैरह भी देख सकते हैं वहाँ पे। मतलब आपको एक कंप्लीट, बोलते हैं ना, एक कंप्लीट सोल्यूशन एक जगह पे मिलता है, तो वो पूरा इनके यहाँ पे है। तो ये चीज़ है। एंड उसके बाद अगर आप देखोगे तो फंड ट्रांसफ़र वगैरह, जैसे फंड विड्रॉल है, तो वो सब भी नॉर्मल प्रोसीजर में, जैसे बाकी ब्रोकर्स क्या होता है वहाँ इनके यहाँ भी है। प्राइसिंग का जैसा मैंने बता ही दिया, सब कुछ जीरो ही है। एंड इसी तरह से, और ये काफ़ी लोकेशंस में इनका प्रेजेंस है। मतलब अगर आपको मैं दिखाऊं तो ये आ, मतलब इनका अच्छा खासा प्रेजेंस आपके अलग अलग लोकेशंस पे भी है। जैसे यूके में इनका कुछ एंटिटी है, कनाडा में है, साइप्रस में, तो बाहर भी इनका कुछ प्रेजेंस है। तो उस तरीके से इनका काफ़ी बड़ा सेटअप है, तो रिलाई किया जा सकता है। अब हम चलते हैं अपने नॉर्मल डिस्कशन पे। किसी को अगर डेली लेवल पे ऐड करना है तो डेली लेवल पे वो कैसे ऐड कर सकता है? डेली लेवल पे उसको ऐड करने के लिए क्या करना पड़ेगा? डेली लेवल पे उसको ऐड करने के लिए ये जो हमारे करंट ऑर्डर्स हैं इनको पहले हम चलिए डिलीट कर देते हैं। अगर मान लीजिए किसी को पोजिशनल हिसाब से प्ले करना है तो वो क्या कर सकता है? मान लो हमने इन स्ट्रैंगल का रेंज सोचा सत्रह दो सौ, सत्रह दो सौ का कॉल ऑप्शन उसने भेज दिया, सेल में जाएंगे, ऐड कर दिया। और मान लीजिए ऊपर का रेंज हमको लगता है सत्रह आठ सौ, आठ सौ पचास होगा, तो हम ऊपर में जाके सत्रह आठ सौ पचास का पुट भेज देंगे। ठीक है, ये उनके लिए अच्छा है जो ऑफिस गोअर्स हैं, जिनके पास टाइम नहीं है। अब इसमें नेट नेट थीटा का वैल्यू ना बहुत कम होगा, इसमें नेट नेट मेरे हिसाब से थीटा का वैल्यू हार्डली पंद्रह सोलह पॉइंट है। बट मैक्सिमम लोग जो दूर का सेफ़ ट्रेड प्ले करते हैं, वो यही पंद्रह सोलह पॉइंट्स के लिए प्ले करते हैं। तो अगर आपने मान लीजिए इसको एग्जीक्यूट किया, पंद्रह सोलह पॉइंट का थीटा है एंड मोस्टली इसमें सौ सौ पॉइंट का मूवमेंट में भी आपको कोई डर नहीं लगेगा। क्यों डर नहीं लगेगा? क्योंकि आपका तो ये इस तरह से बैलेंस्ड है कि एक ऊपर जाएगा तो दूसरा नीचे आ जाएगा, दूसरा ऊपर जाएगा तो तीसरा नीचे आ जाएगा and at the end of the week आपका थीटा का वैल्यू ज़ीरो हो सकता है। अब मान लो किसी एक सिंगल डायरेक्शन मार्केट मूव दे दिया, मान लीजिए मार्केट डेली कंटिन्यूसली नीचे ही गिरे जा रहा है, तो कोई अगर मान लीजिए नीचे गिरे जा रहा है तो पुट सेल से कोई एग्जिट कर सकता है, कॉल सेल को छोड़ देगा एंड उसको नीचे जाने दे देगा। एंड मान लीजिए मार्केट ऊपर जाने लग गया तो कॉल सेल से एग्जिट कर लेगा एंड पुट सेल को छोड़ देगा, वहाँ से वो ऊपर जाने लगेगा। तो इस हिसाब से भी कोई इसको प्ले कर सकता है। तो इट डिपेंड्स कि आपको कब कैसी स्ट्रैटेजी लगानी है एंड आपको कब किस हिसाब से यूज़ करना है। ये जो ऐप मैं दिखा रहा था ये ShoonyaByfinvasia है। अब ShoonyaByfinvasia में ये सारे फीचर्स आपको मिलेंगे एंड वन क्लिक पे आपका पूरा बास्केट एग्जीक्यूट हो सकता है, सारा ऑर्डर एक संग, आप इसमें दस ऑर्डर भी लगाते हैं, दस चीज़ें भी ऐड करते तो आपका एक संग एग्जीक्यूट हो गया होता। अभी ये देखिए सारे फील्ड में चले जाएंगे, रिजेक्ट हो गए। क्यों रिजेक्ट हो गए? क्योंकि मेरा बेसिकली आज मार्केट क्लोज्ड है और आप चाहो तो इसको यहाँ पे रिपीट भी कर सकते हो, आपको क्वांटिटी बढ़ानी है, वहाँ पे क्वांटिटी चेंज करनी है, वो सब भी आप कर सकते हो, उस तरीके से कर सकते हो एंड ऐप यूज़ करके देख सकते हो। प्लस इसमें brokerage चार्जेस जीरो लगता है तो कोई दिक्कत नहीं है। मल्टी लैग स्ट्रैटेजी वगैरह या कोई भी इस तरह की स्ट्रैटेजी वगैरह बनाने में इसमें दस लाख भी आप ऐड कर दोगे, brokerage जीरो ही लगना है, तो फिर कोई टेंशन ही नहीं होगी। आप आराम से दस लाख ऐड कर सकते हो, जब गलत लग रहा है तो इमीडिएट एग्जिट मार सकते हो और चार्जेस कुछ लगने नहीं है। एएमसी वगैरह जो है आपका, तो एएमसी भी इनका फ्री है, आप चाहो तो अकाउंट ओपन कर सकते हो, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में रहेगा, आप देखिए एंड यूज़ करके देखिए इस ऐप को।